कल भोजपुरिया सुपस्टार पवन सिंग का बर्दे था और उनके बर्दे की पार्टी तो भाई आप अपने इस वीडियो में देख लिजे कितनी खास है हम आपको क्या नया बताने वाले हैं भाई पवन सिंग के बर्दे में रितेश पांडे आये थे अब आप ये कहेंगे रितेश पांडे आ गए तो उसमें गलत क्या है आज कल जो रितेस पांडे की नजदिकिया है पवन सिंग से बढ़ रही है तो दूरियों की खबर खेसारी लाल यादो से आ रही है जी है खेसारी ने उनी का गाना गाया है ऐसा रितेस पांडे का आरोप है खेसारी लाल यादो पर कि उन्होंने उनका गाना चुरा कर गा लिय अब वो गाना खेसारी का सबसे सुपर हिट गानों में से एक हो चुका है जिस बात के लिए रितेस पांडे ने यहां तक कह दिया है कि वो कोई न कोई एक्षन तो जरूर लेंगे क्यों उनके पास प्रूफ है उनके पास एविडेंस है कि वो गाना सिर्फ और सिर्फ उन्हें का है खेर आगे हम बात आपको क्या बताने वाले हैं क्या आपने नोटिस किया है कि यह बद्धे हो रहा था अंधेरी में यानि पवन सिंग के घर से कुछी दूरी पर और पवन सिंग के इस बद्धे में सामिल हुए रितेस पांडे गुंजन सिंग और भी म्यूजिक जगत के कई बड़ी हस्तियां लेकिन नहीं सामिल हुए तो खेसारी लाल यादो खेसारी लाल यादो इन दिनों अपनी फिल्म बाब जी की शूटिंग कर रहे हैं लेकिन आपको बता दे वो है मुंबई में और पूरी तरह से फ्री थे लेकिन क्यों नहीं बुलाया गया भाई अ तो उस पार्टी में अब आपको रितेस पांडे नहीं दिखेंगे वैसे भी प्रदीपांडे चिंटू के बाद रितेस पांडे दूसरे नंबर के दुश्मन हैं खेसारी लाल यादो के जी हां खेसारी लाल यादो जिस गती से बोचपुरी इंडस्ट्री में अपनी जगे बनाते जा रहे हैं उसे देखकर ये अंदाजा आप लगा सकते हैं कि उनके दुश्मनों की संख्या जादा ही होगी वैसे आपको यहां यह भी बता दे कि खेसारी पर आए दिन विवाद चलते ही रहते हैं कभी उनका विवाद राजकुमार पांडे से होता है तो कभी प्र खेसारी लाल यादो का जमकर विवाद हुआ था लेकिन अब उस विवाद को सौट आउट कर लिया गया है और फिल्म बाब जी में ये दोनों एक आइटम नंबर करते नजर आएंगे फिर आगे आपको क्या बताते हैं आगे हम आपको यह बता रहे हैं खेसारी लाल यादो के दो नए दुश्मन तयार हो चुके हैं पहले हैं प्रदीप पांडे चुन्टु और दूसरे हैं रितेस पांडे भाई कि एक इंटर्विव में तो खेसारी लाल यादो ने ये तक कह दिया था कि नए स्टारों की तो वो फिल्में भी नहीं देखते भाई जो भी हो लेकिन यहां ये कहना गलत नहीं होगा कि खेसारी लाल यादो के लिए आगे आने वाले दिन हो सकता है मुश्किल में हो अगर रितेस पांडे ने उन पर कोई कानूनी कारिवाई की तो भूचपुरी जगत की होट और मसाले दर गोशिप के लिए हमें सब्स झाले आने वाले खेसारी जगत की तो रिए हमें सब्सुपरी लादो लेकि लेकिते जगए हमें सब्सक्रिफे लादो के खेसारी चाईसरी जगत की होट़।